पूरी दुनिया को पता चल चुका है कि भारत को दूसरी बार एकनॉमिक्स का नोबल पूरसकार मिला है अविजीत बनर जी ने एकनॉमिक्स का नोबल पूरसकार जीत कर पश्चिम बंगाल और भारत का मान बढ़ाया है अविजीत बनर जी के बारे में लोगों को कम जानकारी है हम आपको आज बताएंगी कि उनकी माँ उनके बारे में क्या सोचती है उनका अपने बेटे के साथ कैशा रिस्ता है और अविजीत बेनर जी अच्छे कुक के साथ साथ स्पोर्ट्स में भी दिल्चस्पी रखते हैं अर्थ शास्त का नोबेल पूरसकार जीतने वाले पश्चिम मंगाल के अविजीत बिनायक बनर जी अच्छे कुक भी है स्पोर्ट्स और म्यूजिक में उनके दिल्चस्पी है टेबल टेनिस और टेनिस जैसे स्पोर्ट्स खेलते हैं पैदल भी चलते हैं बचपन से ही किताबी कीडा रहे अविजीत अपने पिता के ज़्यादा करीब थे उनकी मा निर्मला बंदोपाद्याए उकनोमिक्स की प्रोफेसर रही है वो अब मूल रूप से महराश्ट की हैं लेकिन धारा प्रवाह बंगला बोलती है बंगला कल्चर में फूरी तरह रच बस गई है और अब आप उन्हें देखकर या नहीं कह सकते कि वो महराश्ट से हैं नोबल भीनर अविजीत बनर जी की माता जी कहती है कि उनके बेटे ने अर्थ सास्ट को थियोरी से निकाल कर प्रैक्टिकल बना दिया है अविजीत ने आकड़ों के साथ बताया है कि आम लोगों की समस्याएं क्या है समस्या की जड़ कहां है और उसके समाधान क्या है इस विशे में आम लोग क्या सोचते हैं और वो इसका क्या समाधान चाहते हैं उनके बेटे ने ये सारी चीजें बहुत ही बारीकी से उसके आद्यान किया और लोगों के सामने रख दिया इसलिए उनके बेटे को इतना वरा पुरशकार मिला है अविजीत बनर जी की किताब ऊवर एकोनॉमिक्स ने हाल के दिनों में खूब सुर्खिया बटोरी या उनकी सबसे चर्चित पुष्टक रही निर्मला बनर जी कहती हैं कि उनके बेटे से कोई अपचारिक बात चित नहीं होती मा बेटे गंभीर विश्यों पर ही चर्चा करते हैं अविजीत ने उन्हें नोबल पुरसकार मिलने के बारे में खुद नहीं बताया दोपहर में उनके छोटे बेटे ने उन्हें बताया कि उनके बड़े भाई को नोबल पुरसकार मिला है इसके बाद निर्मला ने टीवी खोला और समाचार चैनलों पर देखा कि उनके बेटे की उपलब्धी पर पूरा देश किस तरह गौर वानुवित हो रहा है तीराशी में देश छोड़ने वाले अभिजीत ने 2017 में वहां की नागरिक तल लिए उनकी मा कहती हैं कि उनका बेटा भले अमेर की नागरिक बन गया लेकिन उनका दिल आज भी हिंदुस्तानी है पश्चि मंगाल की मुख्य मंत्री ममता बनरजी ने अभिजीत बनरजी की उपलब्धी पर उनके घर एक ग्रिटिंग्स कार्ड भेजा और मिठाई के डब्बे भी भेजे झाल